आज एक ही जगे पे खड़े हैं अनुच और बनराज पिता प्रेम को तो अनुपमा ने बाखुबी निभाया बाखुबी समझा मगर मां के प्रेम को ये दोनों पिता नहीं समझ भाई नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरिट्स में हंगरी स्पिरिट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अन्जुशर्मा दिल से स्वागत करती हूँ बड़ा अफसोस मगर सच आज अनुच भी अनुपमा को दोशी खेरा रहा है और ये कह रहा है कि तुम वजे हो, मैं भी हूँ, तुम हो मगर और एक बार भी नहीं ये सोच रहा कि आध्या की मौत को लेके अगर मैं पागल हो सकता हूँ तो अनुपमा में क्या बीत रही होगी ऐसा तो अब हम नहीं कह सकते कि अनुपमा जो है, बहुत ही जादा बदतर हालत में कि वो सोची नहीं सकता है सोच रहा है, बोल भी रहा है ये वही अनुपमा है दोस्तो, अनुच की अनुपमा जिसने आध्या को अनुच के साथ मिलकर एडॉप्ट किया आध्या की परवरिश की, आध्या से इतना प्यार हुआ उसका कि आज वो सोच पा रही है कि आध्या जिन्दा है, मगर एक पिता नहीं पिता को बस एक ख़बर मिली तो आध्या मर गई वर्नाश्शा भी है यहां पर, वर्नाश्शा के साथ भी अनुपमा खड़ी थी, जब इतना बड़ा नुकसान हुआ था, समर का नुकसान तो ये दोनों पिता आज एक ही जगे पे खड़े हैं, मगर मा का दर्द कोई नहीं समझ रहा है बात करते हैं डिटेल में पहले वही, निवेदन जिनोंने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है कर लिजे साथ में दोस्तों बेल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन दे रहे आज अनुज जिस दर्द में दिख रहा है अपनी आध्या के लिए क्या वो एक बार भी ये सोच पा रहा है कि अनुपमा किस दर्द में होगी मगर अनुपमा सोच पा रहे है कि ये पिता बहुत दर्द में है और मुझे इसकी बेटी को इससे मिलवाना है क्योंकि मुझे पता है कि आद्या जिन्दा है वो अपनी तहकीकात कर रही है ऐसा ही कुछ समय वन्राश्शा में भी आया था जब समर की मौत हुई थी तब भी अनुपमा वन्राश्शा के साथ साथ उनके आंसु पोंचती हुई दिखाई दी थी क्योंकि उसको वहाँ भी पिता का दर्द समझ में आता था उसको पता था कि एक उलाद को खोना दोनों के लिए बहुत ही बड़ी बात है मगर दोनों बार यही साबित हुआ कि मा तो दोनों का दर्द समझती है मा तो पिता का दर्द समझती है मगर पिता मा का दर्द नहीं समझती अनुच को क्या एक बार भी नहीं लगा कि मैं जब ये बातें बोलता हूँ तो मैं अनुपमा का नहीं एक मा का दिल दुखा रहा हूँ वन्राशा की तो बात ही क्या करनी वो तो टाइम निकला अच्छा निकला बुरा निकला बाद भी उसके अनुपमा को ही दोशी ठहराना है डीप रूटिड उसके अंदर जो नफरत बैठी हुई है वो आही जाती है सामने समर के टाइम पे उसने पूरा टाइम निकला वहाँ पे भी अनुपमा ढाल बनके खड़ी रही अनुच के सामने जब समर के लिए वन्राशा अनुच को दोशी ठहरा रहा था अगर यही बात अनुपमा अनुच के मुँपे कह देती कि मेरे बेटे की मौद के जिम्मेदार आप वो बेटे की लाश दामने पड़ी थी मगर वो एक पिता का एक इनसान का दर्द समझते कि इससे गलती हो गए मगर आज इस पॉइंट पे जब अनुच और वन्राश एक साथ गले मिलके सौरी और यह वो सब फील कर रहे हैं वन्राशा अनुपमा को बुरा बला कह रहा है कल भी कहेगा हो सकता है अनुच स्टैंड ले ना ले पता नहीं मगर यहाँ पर एक बात बिलकुल क्लेर है जो अनुच ने अनुपमा को कहा तुमारी वज़े से मेरी बेटी चले गए तुमसे प्यार किया इसलिए मेरी बेटी चले गए तो इसका मतलब यह है कि उसको सिर्फ और सिर्फ इस समय अपना दर्द समझ में आ रहा है एक सेल्फिश पिता जो सिर्फ अपना दर्द समझ सकता है माबाप वो होते हैं जो एक दूसरे का दर्द समझे अगर अनुपमा ने पांच साल पहले आध्या को छोड़ की आने की गलती की जिसका आप ठीक रहा अभी तक अनुपमा पे डाल रहे हो कि तुमारी वज़े से मेरी बेटे गी तो अभी अमेरिका से आने के लिए इंडिया आने के लिए अनुपमा के प्यार में पागल होने के लिए आपने भी तो गलती की आपने कुछ सा आध्या को इंफॉर्म किया कि आध्या मैं जा रहा हूँ तुमारी मम्मी से मिलने के लिए आपके हलाग तो वैसे थे ही नहीं जैसे अनुपॉमा के हलाग थे आपको तो किसी ने कुछ नहीं कहा था मगर आपका स्वार्थ था आपके कि मुझे मेरा प्यार मिल रहा है बेटी गही भाड में ये था आपका जब बेटी वाके भाड में चलीगी तो उसका ठीक रानुपॉमा पे डाल रही है वाँ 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 क्या इंसाफ आगे क्या होता है क्या नहीं होता है वो मुझे नहीं पता और मैं जिस जानना भी नहीं है क्योंकि अभी जो हुआ है इस एपिसोड में जो हुआ है एक माँ वहाँ पे रो रही है पहले समर की मौत पे रोई अब उसको पता है कि आद्या जिन्दा है और बार बार वो शब्द सुनना नहीं चाहती कि आद्या मर गए एक मा के लिए वहीं मरना हो जाथा जब उसके जिन्दा बच्चे को बार बार कहा जाए यह तो मर गया है यह तो मर गया है उसका पता ही कह रहा हो मगर फिर भी वो माँ पता का दर्द समझेगी उसको उसकी बेटी से मिलवाएगी मगर ना तो अनुपमा यानि की मा का दर्द अनुज ने पहले समझा पहले भी मेरी बेटी कहा अभी भी उसको यही है कि यह मेरी ही बेटी है दर्द भी मेरा ही है यह अनुपमा कौन होती है अनुपमा ने तो मरवाया है उसको अनुपमा तो जिम्मेदार है तो यहाँ पे दोनों में कोई फर्क नहीं है दोस्तों वहाँ पे भी बंडाश शाह समर की डैट के लिए अनुपमा को यह कहता फिरता था कि तुम्हारे आशिक की वज़ा से तो यह सब छीजे शायद यही कई कोई लोग ऐसे ही किसमत लिखवा के आते हैं धरावई के तो हम धरावई के तरीके से तेख रहे हैं मगर होता कुछ ऐसा ही है कई लोगों के साथ दोस्तों मगर फिर भी वो भलाई का रास्ता छोड़ते नहीं है क्योंकि वो समझदार होते हैं उनको पता है कि इसे इंसान को क्या चाहिए और अगर कभी भी अनुच ने अनुपमा को प्यार किया होता, तो आज ये स्थिति नहीं होती है। आज अनुच को हम बर्नाश से नहीं मिला रही होते हैं। क्या कहते हो आप इसके वारे में प्रमेंट कीजिए का देखते हैं।